मध्य प्रदेश हाई कोट में लहसुन को लेकर एक मामला आया जहां पर सवाल ये था कि लहसुन को सबजी माना जाए या फिर मसाला दोस्तों क्या आपने भी कभी सोचा है कि लहसुन सबजी है या मसाला खेर ये किचन में खाना बनाने वाली महिलाईं या फिर होटल के शेफ के लिए भी बता पाना थोड़ा मुश्किल हो सकता है तो मध्यप्रदेश हाई कोट में इसी बात को लेकर एक लंबी कानूनी लड़ाई चली और अब हाई कोट ने इस पर अपना फैसला सुनाया है और लसन को कैटेगराईज किया है और ये फैसला इस बात को भी प्रभावित करता है कि पूरे स्टेट में लहसुन किस तरह से बेचा जा सकता है और किसानों को इस फैसले से काफी राहत मैसूस होई है तो इतना तो हम सभी जानते हैं कि अलग-अलग तरह की सबजियों में स्वाद बढ़ाने में लहसुन का बहुत बड़ा हाथ होता है और अभी तक मंडी बोड और आलू प्याज आयोक संग और खुद हाई कोट में भी ये आकरशन का केंदर बना हुआ था इससे पहले क्रिशी उपच मंडी समिती ने लहसुन को मसाले के रूप में कैटिग्राइज किया था जिससे उसकी बिकरी को कुछ बजारों तक सीमित कर दिया गया था जिससे किसानों के लिए लहसुन को बेचना थोड़ा मुश्किल हो गया था और तभी से ये मामला हाइलाइट हुआ जब 2007 में मंद सौर में एक लहसुन व्यपारी ने मंडी बोड से अपील की कि लहसुन को केवल सबजी मंडियों के बजाए क्रिशी उपच मंडियों में भी बेचा जाना चाहिए इस दलील का आलू प्याज एसोशियेसन ने विरोध किया था मंडी बोड ने स्टार्टिंग में लहसुन की खरीद को ऑप्शनल बनाया जिसके कारण आगे अपील की गई और इन अपीलों में सवाल उठाया गया कि मसालों के रूप में कैटेगराईस दूसरे क्रिशी उत्पादों को भी सबजी मंडियों में क्यों नहीं बेचा जा सकता जिसके कारण मध्यप्रदेश के सच्चिवन ने निर्देश दिया कि लहसुन को केवल क्रिशी उपच मंडियों में ही बेचा जाना चाहिए और इस फैसले से लहसुन व्यपारी आसंतुष्ट थे और इस मामले को हाई कोट ले कर गए और आखिर में हाई कोट ने अपना एहम फैसला सुनाते हुए ये कहा कि किसान अपनी पसंद के किसी भी बाजार में लहसुन बेचने के लिए स्वतंत्र है और इसी फैसले को बाद में हाई कोट की डबल बेंच ने भी बरकरार रखा जिसने लहसुन को क्रिसी उत्पात के रोप में स्वेकार किया और इस प्रणाली को भी खतम किया कि उसकी बिकरी को सबजे मंडी तक ही सेमित रखना चाहिए हो फरेंड की ये वीडियो आपको इंफरमेटिव लगी होगी वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब करना बिलकुल मत भूलेगा